Hello guys, welcome to webly youtube channel आज़के वीडियो में आपको बताने वालाओं किस तरह से आपके Windows में PIP इंस्टॉल कर सकते हैं तो PIP इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले तो आपके Windows में Python इंस्टॉल होना चलो रही है अगर आपके Windows में Python इंस्टॉल नहीं है, तो आप इंस्टॉल कर लीजे, मैं वीडियो बनाया हुआ है कि Windows में Python कैसे इंस्टॉल करते हैं, मैं link description में दे दूँगा, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपके ब्राउजर में चले जाना है, ब्राउजर में जाने के बाद आपको Google पर PIP सेर्च करने के बाद आपके सामने देखें, यहां पर जो फॉर्स्ट लिंक मिल जाता है, PIP ता Python Package Installer नाम से, इसको open करने के बाद आपक आपको देखें, यहां पर एक installation का option मिलता है, यहां पर चले जाना है, यहां पर जाने के बाद आपको, देखें, यहां पर installing with getPIP.py, तो install PIP securely, download getPIP.py by following this link, getPIP.py, तो आपको यहां पर direct simply click कर लेना है, तो देखें, अगर यहां पर आपका download start नहीं होता है, अगर ऐसा पेस अगरें, जाना है, तो आपको यहां पर आपको simply right click करना है, right click करने के पाद, जहां पर आपको PIP save करना है, वहाप आप सेफ कर सकते इसको, तो मैं simply desktop में यह new folder create करने वाला हो, new folder PIP नाम से, तो इस folder में मैं save कर लेता हूं इसको, तो चलिए मेरा, देखें, यहां पर getPIP save हो ह सेफ करने के बाद आपको सिंप्ली क्या करना है सिंप्ली आपको उस फॉल्डर में जाना है फॉल्डर में जाने के बाद आपको यहाँ पे सिफ्ट क्लिक करके रखना है सिफ्ट क्लिक करके रखना है उसके बाद रैट क्लिक करना है तो यहाँ पर देखिए आपके सामने ऑप open Powercel Window हियर का option आ जा रहे है अगर आप Right Click Simply करते हो तो यहाँ पर उसका option नहीं मिलता तो आपको shift-click करके रखना है उसके बाद Right Click करना है उसके बाद यहाँ पर open Powercel Window के यहाँ पर click करते हैं तो देज cookie मयरा Windows Power łवें open हो चुगा आ है तो यह भात पर टेक्स्टोर प्याय पी जो मैंने फॉल्डर खुला था इस पात भी अपे एह पर तो यहां पिक आपको यह पिस्धीलिप्ली आपको आप यहां पर देखे यहां पिक्या लिखा हुआ है then run the following command in the folder where you have to download it get pip.py आपको simply यहां से python get pip.py को copy कर लेना है कोपी करने के बाद आपको यहां पर सिंपर ली पेस्ट कर देना है तो यहां पर देखिए कि मेरा इसलिए यह यह है ऐसे यह तो यह सो फिर से न यह विए पेस्ट भी असले पहले इसके बाद फिर से न्युवारा फिर इस भी इस भेंगे तो यहां पर देखिए मेरा successfully installed pip 20.1.1 मेरा successfully pip install हो चुका है अब मुझे अगर check करना है कि pip installed हुआ है कि नहीं और उसका version किया है तो simply आपको यहां पर चलिए इसको काट देते हैं अगर आपको check करना है तो आपको कैसे check कर सकते हैं आपको अपना command prompt open करना है cmd command prompt open करने के बाद यहां पर आपको simply लिखते हैं यहां पर देख सकते हैं आप pip 20.1.1 install हो चुका है और अगर आप python install करना चाहते हैं आप नहीं जानते कि python कैसे install किया चाता है तो मैं लिंक description में मैंने दे दिया है वहां से आप चाहिए python कैसे install किया चाता है वो वीडियो देख सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें